प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ईद उल फितर की शुभकामनाएँ देते हुए सभी लोगों के अच्छे स्वास्थ्य की कामना की। आज मनाया जा रहा है अक्षय तृतीया का पर्व। मुख्यमंत्री ने गाँव और माटी की पूजा कर बधाई दी। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा कार्यकर्ताओं की बैठक। और महानदी पानी विवाद को लेकर जाँच समूह ने किया निरीक्षण, जल्द सौंपेंगे रिपोर्ट। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ शीतला शुक्ला, अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ईद उल फितर की शुभकामनाएँ देते हुए सभी लोगों के अच्छे स्वास्थ्य की कामना की। इधर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेशवासियों को ईद उल फितर की मुबारकबाद देते हुए प्रदेश की तरक्की, खुशहाली और अमन चैन की दुआ की। मुख्यमंत्री ने कहा कि ये त्यौहार ऊंच नीच, छोटे बड़े का भेदभाव भुलाकर परस्पर प्रेम, भाईचारा और सौहार्द बढ़ाने का पैगाम देता है। रायपुर के ईदगाह भाटा मैदान में मुस्लिम जमात के सभी वर्गों के लोगों ने नमाज अदा कर एक दूसरे को गले लगाकर ईद की मुबारकबाद दी। मैदान में दूसरे समाज के लोग भी शामिल हुए। सभी ने एक दूसरे को गले लगाकर भाईचारे का संदेश दिया।
आज ईद बहुत धूमधाम से मनाई गई और ऑल मुस्लिम वेलफेयर फाउंडेशन में एक रोटी कम खाओ, अपने बच्चों को पढ़ाओ, ये मुहिम चलाई है और हर एक छोटे बच्चे को हमने यहाँ पे पूरे प्रदेश में पेन का तोहफा दिया है, पेन की ईदी दी है और इसी तरीके से ईद बहुत धूमधाम से हमारे शहर में और प्रदेश में मनाई गई।
इस साल भी बराबर जिस तरह से यहाँ भीड़ उमड़ती है, इस बार भी उमड़ी और बल्कि हमेशा से कुछ ज़्यादा ही थी। और इस बार जामा मस्जिद कमेटी का जो रोल रहा बहुत शानदार रहा। पंडाल वगैरह ये वगैरह सब जो था बहुत अच्छा रहा इसमें। और इस बहाने ये जो है सारे लोग यहाँ सारे दूसरी कौमों के लोग भी जमा हुए और ये लोग गले मिलकर सब लोगों को मुबारकबाद दिया इन्होंने।
इस अवसर पर ईदगाह भाटा मैदान में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ महापौर, क्षेत्रीय विधायक और निगम के सभापति ने भी शामिल होकर लोगों को ईद की मुबारकबाद दी।
इधर कोरबा की नूरी मस्जिद में मुस्लिम जमात ने ईद उल फितर का त्यौहार हर्षोल्लास के साथ मनाया। तीस दिन रमजान में रोजे रखने और इबादत करने के बाद आज का दिन मुस्लिम भाइयों के लिए काफ़ी खुशनुमा रहा। समाज के वरिष्ठ हाजी इखलाक खान ने बताया कि ईद संदेश देती है कि हम सभी भाईचारे के साथ रहें, अपने आस पड़ोस और सभी समुदाय के लोगों के साथ सद्भाव बनाए रखें।
असली मकसद है, हमारा ईद का असली मकसद यह है कि हम अपने पड़ोसी को, अपने भाई को, चाहे वो किसी भी कौम का हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारा पड़ोसी मुस्लिम हो। अगर हमारा पड़ोसी हिंदू भी है तो वो भी ईद की खुशी में उतना ही हकदार है जितना एक मुस्लिम। तो हमको इस ईद खुशी में ये दर्स देता है ईद कि हमको अपने भाईचारगी के साथ अपने पड़ोसी, अपने दोस्त या बाप सबको साथ लेके चलने का दर्स देता है ईद। उसी ईद की खुशियाँ आज हम लोग सब कोरबा में बांट रहे हैं आपस में।
सर्व समाज के प्रतिनिधियों ने भी ईदगाह पहुंचकर मुस्लिम समाज के लोगों से मुलाकात कर उन्हें ईद की बधाइयां दी। आज अक्षय तृतीया है और ये वैशाख शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाई जाती है। छत्तीसगढ़ में इसे अक्ति तिहार भी कहते हैं। इस दिन कोई भी मांगलिक कार्य जैसे विवाह, सोने चांदी का खरीदना, गृह प्रवेश, घर, भूखंड, वाहन आदि की खरीदी शुभ मानी जाती है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने गांव की माटी, देवी देवताओं और ठाकुर देव की पूजा कर राज्य के लोगों को अक्षय तृतीया की बधाई दी। मुख्यमंत्री ने बीज बुआई संस्कार के तहत लौकी, सेम, तोरई के बीज बोए और गौमाता को चारा खिलाया। उन्होंने धान की कोठी से बीज लाकर पूजा की और अच्छी फसल के लिए धरती माता से कामना की। अक्षय तृतीया के साथ परशुराम जयंती भी मनाई जा रही है। दुर्ग और भिलाई में आज विभिन्न मंदिरों में भगवान परशुराम की जयंती मनाई जा रही है। भिलाई में सर्व ब्राह्मण समाज के जनमानस द्वारा परशुराम जयंती का आयोजन किया गया और यज्ञ हवन कर प्रसाद वितरण किया गया। छत्तीसगढ़ में अक्ति के दिन पुत्रा पुत्री की शादी की जाती है। शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में अक्षय तृतीया के दिन बच्चों द्वारा अपने साथियों के साथ प्रतीकात्मक ढंग से विवाह संपन्न करवाया जाता है। पौराणिक मान्यता है कि भगवान श्री राम का विवाह अक्षय तृतीया के दिन हुआ था। इस दिन सबसे अधिक वैवाहिक कार्यक्रम होते हैं। इस दिन मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं पड़ती, पूरा दिन शुभ मुहूर्त होता है। अक्षय तृतीया पर होने वाले विभिन्न विधानों के विषय में वरिष्ठ साहित्यकार परदेशीराम वर्मा ने बताया कि इस तरह के आयोजनों से आने वाली पीढ़ी भी अपनी संस्कृति से जुड़ती है।
छत्तीसगढ़ में अक्षय तृतीया मुख्य रूप से किसानों की परंपरा और जीवन दृष्टि से जुड़ा हुआ पर्व है। वैसे भी छत्तीसगढ़ किसानों का प्रदेश है और यहाँ जितने पर्व हैं, त्यौहार हैं, इनका सीधा संबंध किसानी जीवन से है। दूसरी बात यह कि लोक मान्यता में और आध्यात्मिक जो इतिहास है, हमारा जो हमारे पुरखों के द्वारा जो लोक शैली में बातें कही जाती हैं, उसके अनुसार ये अक्षय तृतीया में भगवान परशुराम का जन्मदिवस भी है, जो विष्णु के एक अवतार हैं। दूसरा, श्री राम भी विष्णु के अवतार हैं। उनका विवाह इस अक्षय तृतीया के दिन ही हुआ था, ऐसी मान्यता है।
अक्षय तृतीया के दिन शुभ लग्न होने के कारण इस दिन को सोना चांदी और वाहन खरीदने का शुभ मुहूर्त माना जाता है। शुभ मुहूर्त के कारण ही बाजारों में भारी भीड़ देखी जा रही है। जांजगीर के भाजपा कार्यालय में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर कार्यकर्ताओं की बैठक हुई, जिसमें चुनाव को लेकर कार्य योजना बनाई गई है। बैठक में नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने कहा कि चुनावी साल है तो कार्यकर्ताओं को रिचार्ज किया जा रहा है ताकि वे आम लोगों की समस्याओं को सामने ला सकें।
पूरे छत्तीसगढ़ प्रदेश में, छत्तीसगढ़ के 90 विधानसभा क्षेत्रों में ये बैठक चल रही है और उसी के निमित्त आज जांजगीर चांपा विधानसभा क्षेत्र की बैठक यहाँ पर आहूत की गई थी। माननीय गौरीशंकर जी उस बैठक को विशेष रूप से लेने आए थे। हमारे सारे नेतागण थे, हमारे बूथ के कार्यकर्ता, हमारे शक्ति केंद्र के प्रभारी, संयोजक, सह संयोजक सारे लोग उपस्थित थे। कामकाजी बैठक थी।
विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष गौरीशंकर अग्रवाल ने कहा कि लगातार बैठकें लेकर कार्यकर्ताओं को एक्टिव किया जा रहा है। बैठक में सांसद गुहाराम अजगले, जिलाध्यक्ष गुलाब सिंह चंदेल मुख्य रूप से मौजूद थे। महानदी के पानी को लेकर ओडिशा और छत्तीसगढ़ सरकार के बीच चल रहे विवाद को निपटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाईकोर्ट के न्यायाधीशों के साथ 36 तकनीकी जानकारों का दल पहले चरण में नवीन जिला खैरागढ़ छुईखदान गंडई पहुँचा। इस टीम में छत्तीसगढ़ और ओडिशा के अधिकारी भी शामिल थे। टीम में महानदी जल विवाद अधिकरण के अध्यक्ष और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश A M Khanwilkar, Patna high court के न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन और दिल्ली हाईकोर्ट के न्यायाधीश इंदरमीत कौर कोचर शामिल थे। उनतालीस सदस्यीय टीम ने छुईखदान ब्लॉक के सिद्ध बाबा जलाशय और धमधा ब्लॉक के टेमरी जलाशय का भौतिक सत्यापन कर दोनों प्रदेश के दावों की जाँच की। इसके बाद ही महानदी जल बंटवारे को लेकर दोनों प्रदेशों में हो रहा विवाद दूर हो सकता है। साथ ही दोनों प्रदेश के अधिकारियों ने अधिकरण के समक्ष अपना पक्ष भी रखा। उल्लेखनीय कि महानदी के प्रवाह पर छत्तीसगढ़ द्वारा औद्योगिक बैराज के निर्माण को लेकर केंद्र सरकार के समक्ष शिकायत दर्ज कर बेसिन में कुल उपलब्ध जल संसाधनों को ध्यान में रखते हुए महानदी के पानी की समान रूप से वितरण की मांग की थी। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के पुंछ में आतंकी हमले के सिलसिले में कल 12 लोगों को पूछताछ के लिए गिरफ्तार किया गया। इस हमले में सेना के पाँच जवान मारे गए थे। हेलीकॉप्टर, ड्रोन और खोजी कुत्तों को हमलावरों को खोजबीन के लिए लगाया गया है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार गिरफ्तार किए गए लोगों से आतंकवादी संगठन की पहचान के लिए पूछताछ की जा रही है, जिसके बारे में माना जा रहा है कि वो पिछले एक साल से इलाके में सक्रिय हैं। इसमें एक स्नाइपर भी शामिल है। हमले के एक दिन बाद जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक दिलबाग सिंह, अपर पुलिस महानिदेशक मुकेश सिंह के साथ पड़ोस के राजौरी जिले में जाँच की निगरानी कर रहे हैं। इन दोनों ने घटनास्थल का दौरा भी किया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर महीने के आखिरी रविवार को मन की बात कार्यक्रम के जरिए लोगों से जुड़ते हैं और अप्रैल के आखिरी रविवार को मन की बात कार्यक्रम की सौवीं कड़ी प्रसारित होगी। इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी ने 28 जनवरी 2018 को मन की बात कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा की महिलाओं की कार्यशैली के साथ महिला शक्ति और उनकी आत्मनिर्भरता पर बात की थी। आइए देखते हैं उस प्रसारण की कुछ झलकियां।
छत्तीसगढ़ की हमारी आदिवासी महिलाओं ने भी कमाल कर दी है। उन्होंने एक नई मिसाल पेश की है। आदिवासी महिलाओं का जब जिक्र आता है, सभी के मन में एक निश्चित तस्वीर उभर कर आती है, जिसमें जंगल होता है, पगडंडियां होती हैं, उन पर लकड़ियों का बोझ सिर पर उठाए चल रही महिलाएं। लेकिन छत्तीसगढ़ की हमारी आदिवासी नारी, हमारी इस नारी शक्ति ने देश के सामने एक नई तस्वीर बनाई है। छत्तीसगढ़ का दंतेवाड़ा इलाका जो माओवाद प्रभावित क्षेत्र है, हिंसा, अत्याचार, बम बंदूक पिस्तौल, माओवादियों ने इसी का एक भयानक वातावरण पैदा किया हुआ है। ऐसे खतरनाक इलाके में आदिवासी महिलाएं ई रिक्शा चलाकर आत्मनिर्भर बन रही हैं। बहुत ही थोड़े कालखंड में कई सारी महिलाएं इससे जुड़ गई हैं और इससे तीन लाभ हो रहे हैं। एक तरफ जहां स्वरोजगार ने उन्हें सशक्त बनाने का काम किया है, वहीं इससे माओवाद प्रभावित इलाके की तस्वीर भी बदल रही है और इन सब के साथ इससे पर्यावरण संरक्षण के काम को भी बल मिल रहा है। मैं यहाँ के जिला प्रशासन की भी सराहना करता हूं। ग्रांट उपलब्ध कराने से लेकर ट्रेनिंग देने तक जिला प्रशासन ने इन महिलाओं की सफलता में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
नारायणपुर में हुए माओवादी हमले में शहीद जशपुर जिले के बामपुरा गांव के सीएएफ जवान संजय लकड़ा का पार्थिव शरीर उनके गांव पहुंचा, जहां सैकड़ों लोगों की भीड़ शहीद जवान को श्रद्धांजलि देने के लिए जमा हुई थी। जशपुर विधायक विनय भगत, कलेक्टर डॉक्टर रवि मित्तल और पुलिस अधीक्षक डी रविशंकर ने विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए दुख की इस घड़ी में परिवार को सहन शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की।
जी हाँ, ये हमारे लिए बहुत दुख की बात भी है और गर्व की बात भी है कि आज संजय लकड़ा जी जो शहीद हुए हैं, शहादत हुई है जिनकी, तो उनका अंतिम संस्कार यहाँ पर हुआ है और इसलिए यहाँ पर सभी लोग भी उपस्थित हैं और बहुत ही भावनाओं के साथ उनको अंतिम विदाई दी गई और शासन की तरफ से जो भी सहयोग होगा, मदद होगी उनके परिवार को, उनके बच्चों को, वो आने वाले समय में दी जाएगी।
ये हमारे लिए बहुत गर्व और फख्र की बात है कि जशपुर का एक सपूत देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति देता है। देश की रक्षा के लिए अपना सब कुछ न्यौछावर करना, ये हम वर्दीधारियों का धर्म है। हम लोगों का एक ही धर्म है, लोगों की सेवा करना और देश की सेवा के लिए अपने प्राणों की आहुति देना। और आज उसका पूरा परिवार यहाँ पे था, पूरा समाज यहाँ पे था, माननीय विधायक जी, कलेक्टर साहब और पूरा प्रशासन यहाँ पे है। हम सब उस परिवार के साथ में खड़े हैं।
शहीद जवान संजय लकड़ा की पार्थिव देह आज उनके गृहग्राम जशपुर के बामहपुरा लाई गई, जहाँ राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया।
बाजू सत।
शहीद जवान संजय लकड़ा नारायणपुर जिले में छत्तीसगढ़ आर्म फोर्स की सोलहवीं बटालियन में प्रधान आरक्षक के पद पर पदस्थ थे। ओरछा के बटुम इलाके में सीएएफ और डीआरजी के संयुक्त नक्सल ऑपरेशन के दौरान सर्चिंग करते हुए संजय लकड़ा का पैर आईईडी पर आ गया, जिससे मौके पर ही वे शहीद हो गए। और अब अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ईद उल फितर की शुभकामनाएँ देते हुए सभी लोगों के अच्छे स्वास्थ्य की कामना की। आज मनाया जा रहा है अक्षय तृतीया का पर्व। मुख्यमंत्री ने गाँव और माटी की पूजा कर बधाई दी। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा कार्यकर्ताओं की बैठक। और महानदी पानी विवाद को लेकर जाँच समूह ने किया निरीक्षण, जल्द सौंपेंगे रिपोर्ट। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।